हाई फ्रेंग्स कैसे हैं आप सब जैसे कि आप देख सकते हैं मैं आज फिर आपकी वैल्विशर्स आपके लिए एक बहुत अच्छ प्रोड़क्त लेके आई हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में कि इस समय जो मेरे हाथ में प्रोड़क्त है वो दिव्य आश्वगंदा चूरन है जो कि चूरन है स्पेशली जड़ी ब्यूटियों से मिलकर बनाया गया है जिसमें किसी पर करका ऐसा रसायल नहीं मिलाया गया है जिसके आपको इफेक्ट लो सबसे पहले दोस्तों देख सकते हैं आप इस प्रोड़क्ता नाम है अश्वगंदा चूरन जो कि भारत में निर्मित भारत में बनाये गए है यह पतंजली वालों के प्रोड़क्त है पतंजली आयोवेदा का उतपाद है आईए दोस्तों आपको बताना चाह जाएगे उनका वजन बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा और इसके जो सेवन से है जो दूद पिलाने वली इस्त्रियों में दूद की जो विर्दी है वह होनी स्टार्ट हो जाएगी और मैं आपको बता दूँ एक वर्ष तक अगर आप इसका लगाता है इस्तमाल करते तो प्योंड वह करें तकी उस्तार्ट प्रॉपिल्ट रख व्योग सर्दियों में इसका बहुत ज्यादा करता है दूसरा अगर दिन में एक और आप दीन है अगर आप दिन में इसको तीन बार लेते हैं एक ग्रां लेने से आपकी जो हमीवोगलोबिन है वह आपकी शरीर का ब और इसका प्रियोग से आपके शिर का बांजपन भी दूर हो जाता है मापके फिस को फाइदे बता चुकी हूँ यह लेडिस के लिए बहुत अच्छा है जिन लेडिस को अस्तन पान में दूद की प्रोब्लम है जिनको जो लेडिस आभी-ाभी मापनी है उनके उनके शेरी नमें दूद की कमी है तो उसकी मात्रों को यह बढ़ाएगा अगर लेडिस का इस्तमाल करती है जिनको प्रेग्नेंसी में दिखते होती है तो उनके लिए भी बहुत जादा फाइदे मन दें उनके बांजपन को जो है बिल्कुल अच्छा से दूर करेगा और आपने देखा होगा दोस्तों आज के बच्चे जो हैं बहुत जादा दूसरा मैं आपको बता भी चुकी हूँ अगर आप इसका कंटीन यूज लिया अगर आप इसका यूज करेंगे तो आपका जो शेरीर हो बिल्कुल रोगों से रही तो जाएगा तो इसके फाइदे आपकी निजी लाइफ में बहुत ही जादा है तो आप जो है इसका अगर आप चाहे तो अगर आपने डोक्टर से इसके बार में शलाभी ले सकते हैं और दोस्तों इसको आप ऐसे जगा इसको आप गरम या अंधेरे या जूखी जगा पर रखिए और अगर आपने इसका यूज करना स्टार्ट कर दिया तो इसके प्लीज इसके इसके ऑने य यूज़ दो साल तक कर सकते हैं तो आप इसका यूज़ जरू कीज़ेगा यह चूरण आपके सिहत के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मत है मेरी वीडियो पर लाइक कमेंट करते रहेज़ेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और बैल आइकन पर क्लिक जिये धन्यवाद